हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मेरा नाम Gaurav Malik है और मैं केंद्रीय विद्यालय में टीचर हूं। आज हम class 5 english Marigold के यूनिट 2 Flying Together के Question Answers और Book Work करेंगे। बच्चों, क्वेश्चन आंसर करने से पहले आप चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं, उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ ही जिन बच्चों ने चैनल को Subscribe नहीं किया है वो चैनल को Subscribe कर ले ताकि आने वाले वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। Let's read. First question is, where did the geese live? यानी हंस कहाँ रहते थे? The geese lived on the top of a tall tree in the forest. हंस जंगल में एक ऊंचे पेड़ की चोटी पर रहते थे। Second question is, why did the old bird advise the other birds to destroy the creeper? बूढ़े पक्षी ने अन्य पक्षियों को लता को नष्ट करने की सलाह क्यों दी? The old bird advised the other birds to destroy the creeper because it could help a hunter to climb up the tree to kill them. बूढ़े पक्षी ने अन्य पक्षियों को लता को नष्ट करने की सलाह इसलिए दी क्योंकि लता की मदद से कोई शिकारी पेड़ पर चढ़ सकता था और उन्हें मार सकता था। Next question, why did the geese cry help help? हंस मदद के लिए क्यों चिल्लाए? The geese cried for help because they were trapped in the hunter's net. हंस मदद के लिए इसलिए चिल्लाए क्योंकि वे शिकारी के जाल में फंस गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did the hunter do when he thought that the geese were dead? शिकारी ने क्या किया जब उसने सोचा कि हंस मर चुके हैं? The hunter threw them out of the net one by one. शिकारी ने उन्हें एक-एक करके जाल से बाहर फेंक दिया। Next question, why did the geese pretend to be dead? हंसों ने मरने का नाटक क्यों किया? The geese pretended to be dead so that the hunter would not harm them. हंसों ने मृत होने का नाटक इसलिए किया ताकि शिकारी उन्हें नुकसान न पहुंचाए। Describe one incident when you got into trouble because you did not do your work on time. एक घटना का वर्णन करो जब समय पर अपना काम न करने के कारण आप मुसीबत में पड़ गए। Once I forgot to complete the assignment given by the teacher and got into trouble. एक बार मैं शिक्षक द्वारा दिए गए असाइनमेंट को पूरा करना भूल गया और मुश्किल में पड़ गया। बच्चों ध्यान रखिए, यहाँ पर आप अपना भी आंसर लिख सकते हैं।
State whether the following statements are true और फॉल्स। आपको बताना है कि ये जो स्टेटमेंट यहाँ दिए गए हैं ये या ट्रू है या फिर फॉल्स है। तो पहला स्टेटमेंट है the tree was the house of a flock of parrots. तो ये स्टेटमेंट जो है वो है फॉल्स, बिकॉज जो ट्री जो था वो था house of a flock of geese. Next है the wise old bird wanted the creeper to be destroyed. तो ये जो है वो ये ट्रू है। Next is the hunter climb the tree with the help of a ladder. ये फॉल्स है क्योंकि वो किसकी मदद से चढ़ा था? With the help of a creeper, creeper की मदद से चढ़ा था। Next one is when caught in the net the foolish birds began to weep. तो ये ट्रू है क्योंकि उन्होंने हेल्प हेल्प चिल्लाना शुरू कर दिया था। Next is the wise old bird help them to escape. ये भी ट्रू है। Let's listen. Listen to the following paragraph. So यहां पर बच्चों एक स्टोरी है जो है ant and the dove. On his way home an ant saw a sparkling fountain. घर के रास्ते में एक चींटी ने एक चमकता हुआ फव्वारा देखा। स्पार्कलिंग मतलब चमकता हुआ। He crawled onto its wall to take a closer look. करीब से देखने के लिए वह उसकी दीवार पर रेंग कर चढ़ गया। Suddenly he slipped and fell into the water. अचानक वह फिसल गया और पानी में गिर गया। He gurgled and panicked and waved his legs in the air. उसने गड़गड़ किया और घबरा गया और अपने पैरों को हवा में छटपटाने लगा। बच्चों, जब मुंह में पानी भर जाता है और गरारे की आवाज आती है उसे गर्गल कहते हैं। हेल्प, आई कांट स्विम, वह मदद के लिए चिल्लाया। Luckily just at that moment a friendly dove flew by. सौभाग्य से ठीक उसी समय एक दोस्ताना कबूतर वहां से उड़ा। She saw that the tiny ant was drowning and quickly flew to a nearby tree. उसने देखा कि नन्ही चींटी डूब रही है और जल्दी से उड़कर पास के एक पेड़ पर पहुंची। She pulled off a leaf and let it glide down to the ant. उसने एक पत्ता निकाला और उसे चींटी के पास जाने दिया। Here you are, she cooed and flew away. बच्चों, यहाँ पे कूड का मतलब है कोमल और मंद आवाज में बोलना, और पिजन या फिर डव की आवाज को भी कू बोलते हैं। And this story was adapted from Aesop's fables. Fable का मतलब है एक शॉर्ट स्टोरी जो हमें कोई मॉरल लेसन दे, और फेबल्स में कैरेक्टर मोस्टली एनिमल्स और बर्ड्स होते हैं। चलिए इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं। First question is, why do you think the dove help the ant? आपके अनुसार डव ने चींटी की मदद क्यों की? The dove help the ant because it was friendly by nature. Dove ने चींटी की मदद की क्योंकि वह स्वभाव से मिलनसार थी।
Next one is, how do you think the ant felt on finding the leaf? आपको क्या लगता है कि चींटी को पत्ती मिलने के बाद कैसा लगा होगा? On finding the leaf, the ant would have felt very happy. She would have also felt thankful to the dove. पत्ती मिलने पर चींटी को बहुत खुशी हुई होगी, वह भी डव के प्रति शुक्रगुजार महसूस करती होगी। Third question is, have you ever been in trouble like the ant? Did anyone help you? क्या आप कभी चींटी की तरह मुसीबत में पड़े हैं? क्या किसी ने आपकी मदद की? बच्चों ये आंसर आपको खुद करना है, फिर भी एक सैंपल आंसर आपको मैं दे देता हूं। Once I was chased by the dog, a local boy helped me by driving away the dog. एक बार कुत्ते ने मेरा पीछा किया, एक स्थानीय लड़के ने कुत्ते को भगाकर मेरी मदद की। Let's talk. Work in pairs. Ask your friend questions about all the things he does. यानी अपने मित्र से उसके द्वारा की जाने वाली सभी चीजों के बारे में प्रश्न पूछे। Use question words such as where, what, how, who, when and why. और आपको क्या करना है, इसमें क्वेश्चन वर्ड्स का यूज करना है, डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स का यूज करना है क्वेश्चन पुट अप करने के लिए। सो, पह-, पहला है Anu, I watch TV in the evening. Anu कहती है कि मैं शाम को टीवी देखती हूँ। तो इसका क्वेश्चन क्या फ्रेम होगा? अमित जो क्वेश्चन करेगा, अमित क्वेश्चन करेगा when do you watch TV, तुम टीवी कब देखती हो? बच्चों तो इसी तरह नेक्स्ट बनेगा अनु, I play games, मैं गेम खेलती हूँ। तो अमित क्या पूछेगा, what do you play. Anu said I collect stamp. तो अमित क्या पूछेगा, what do you collect. Next is I play in the ground. Amit will say where do you play. Next है on Sunday I go shopping. So what Amit will say, Amit will say what do you do on Sunday. Second is ask these questions about yourself. आपको योरसेल्फ पर यानी अपने बारे में कुछ क्वेश्चंस करने हैं। First is what is your name, आपका क्या नाम है? तो my name is, आप अपना नाम लिख लेंगे। Next is what languages do you speak. So I speak Hindi, English and, जो भी आप रीजनल लैंग्वेज जो भी आप बोलते हो वो आप लिख सकते हो। Next is how old are you, तुम कितने साल के हो। So I am dash years old, मैं जितने भी आप साल के हो आप यहां पर लिख सकते हो। Next is which is your favourite food, आपका जो फेवरेट फूड है, मनपसंद खाना है, वो क्या है? तो इसमें क्या लिखेंगे, my favourite food is, और अपने फेवरेट फूड का नाम।
Next is where did you go yesterday? तुम कल कहाँ गए थे? तो I went to dash yesterday. मैं जहां भी आप गए थे वो आप लिख सकते हैं। Next is which country do you belong to? आप किस कंट्री से बिलोंग करते हैं या किस कंट्री से ताल्लुक रखते हैं? तो I belong to India. Next is when do you go to sleep? तुम सोने कब जाते हो? तो I go to sleep at dash P M. जितने बजे भी आप सोते हैं आप यहां पर लिख सकते हैं। Next is why do you drink milk? तुम दूध क्यों पीते हो? तो answer is I drink milk to remain healthy and strong. In group of five discuss what you would do if you were caught in the following situations. पांच के समूहों में चर्चा करें कि यदि आप निम्नलिखित परिस्थितियों में फंस गए तो आप क्या करेंगे। तो first situation is your friend falls in the play field and is hurt. आपका दोस्त खेल के मैदान में गिर जाता है और उसे चोट लग जाती है। So what will you do? I will lift him and give him first aid. मैं उसे उठाऊंगा और प्राथमिक उपचार दूंगा। Second situation is you are trapped in a fire. यदि आप आग में फंस जाते हैं तो क्या करेंगे? I will call for help. मैं मदद बुलाऊंगा। Third situation is you are stuck in a traffic jam. आप ट्रैफिक जैम में फंस जाते हैं तो आप क्या करेंगे? So I will wait patiently for the jam to be cleared. मैं जाम को क्लियर होने का यानी कि जाम के समाप्त होने का धैर्यपूर्वक इंतजार करूंगा। Let's write. The words in the cloud describe something or someone in the story. Name them in the blanks provided. बच्चों, जो क्लाउड्स में यहाँ पर कुछ डिस्क्राइबिंग वर्ड्स दिए गए हैं जो किसी ना किसी को डिस्क्राइब करते हैं। तो बच्चों आपको बताना है स्टोरी में इसमें किसने किसको डिस्क्राइब किया है। तो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स क्या होते हैं? जो किसी को डिस्क्राइब करते हैं, जो नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करते हैं, और वो होते हैं adjectives. Make sentences of your own with the help of words given in the clouds. बच्चों, जो आपको क्लाउड में वर्ड दिए हैं, इससे इन डिस्क्राइबिंग वर्ड से आपको सेंटेंसेस भी फ्रेम करने हैं। तो पहला वर्ड है वाइज। वाइज किसके लिए यूज किया गया है? ओल्ड बर्ड के लिए, यानी कि वाइज किसको डिस्क्राइब करता है? वाइल्ड डिस्क्राइब करता है ओल्ड बर्ड को। चलिए इसका एक सेंटेंस बनाते हैं। He is a wise man. वह एक बुद्धिमान व्यक्ति है। बच्चों नेक्स्ट डिस्क्राइबिंग वर्ड है केयरलेस, और ये किसको डिस्क्राइब करता है? ये डिस्क्राइब करता है गीज को। इससे एक सेंटेंस बनाते हैं, my friend is very careless. Next word है थिक एंड स्ट्रॉन्ग, और ये डिस्क्राइब करता है क्रीपर को। Sentence is this rope is thick and strong.
अगला वर्ड है फूलिश और ये डिस्क्राइब करता है गीज को। और सेंटेंस है I met a foolish man in the market. Next word is tall और ये किसको डिस्क्राइब करता है? टॉल ट्री को। और एक सेंटेंस बनाते हैं my brother is very tall. Here are some answers about the given picture. तो बच्चों यहाँ पर आपको एक पिक्चर दी गई है और पिक्चर के ऊपर कुछ आंसर्स दिए गए हैं, तो आपको उन आंसर से क्वेश्चन फ्रेम करना है। Frame questions for these answer. पहला है the colour of the ant is black. तो इसका क्या क्वेश्चन बनेगा? इसका क्वेश्चन बनेगा what is the colour of the ant. Next है it lived on land और इसका क्या क्वेश्चन बनेगा? इसका क्वेश्चन बनेगा where does it live. Next is it has two long antenna. तो इसका क्वेश्चन होगा how many antenna does it have. Next is it crawls on the ground. तो इसका क्वेश्चन बनाएंगे how does it move on the ground. अगला है इट ईट्स शुगर. तो इसका बनाएंगे what does it eat. Third one is fill in the blanks with prepositions such as to, at, of, on, in, into and with. तो बच्चों यहाँ क्या करना है, यहाँ पे आपको प्रेपोजिशंस भरने हैं और प्रेपोजिशंस क्या होते हैं? प्रेपोजिशंस वो वर्ड्स होते हैं जो नाउन, प्रोनाउन या फिर नाउन फ्रेज को दूसरे वर्ड्स के साथ लिंक करने के लिए यूज किए जाते हैं। चलिए देखते हैं। First one is the tree was the home dash a flock of wild geese. यहाँ पर होम नाउन है, a flock of wild geese जो है नाउन फ्रेज है और इसको लिंक किया ऑफ से। ऑफ जो प्रेपोजिशन है वो बिलोंगिंगनेस को दर्शाता है। Next one is he noticed the creeper dash the foot of the tree. तो यहां पर यूज होगा at, at the foot of the tree. At जो है ये बताता है कोई कहां या फिर कोई घटना कहां घटी। नेक्स्ट है it would be a pity dash destroy it now. तो यहां आएगा to, to destroy it now. ये जो टू है ये वर्ब की इन्फिनिटिव फॉर्म का एक पार्ट है। Next is as they flew dash the tree they were trapped. They flew into the tree. जो इनटू प्रीपोजिशन है इसका यूज तब किया जाता है जब हम बाहर से अंदर आते हैं। नेक्स्ट है the boy ran dash the dog. तो यहां आएगा विद the dog. With जो है ये कंपनी को दर्शाता है। नेक्स्ट है the frog jumped dash the well, into the well. Next है the girl was thrilled dash to see her new bicycle. तो यहां आएगा to, to see her new bicycle.
नेक्स्ट है the birds were caught dash the net, तो यहां आएगा इन द नेट। इन जो प्रीपोजिशन है ये दर्शाता है अंदर को, यानी कि जो पहले से ही अंदर हो। Next is the children walked dash the bridge, तो यहां आएगा अक्रॉस द ब्रिज। अक्रॉस जो है जब अदर साइड का सेंस हो या फिर from one side to another बताना हो तो हम अक्रॉस प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। Fourth one, complete the paragraph with suitable words from the box. तो बॉक्स में कुछ वर्ड्स दिए हैं जो है around, across, with, along, to, after, next to, into and from. चलिए सबसे पहले इनके मीनिंग जान लेते हैं। अराउंड का मीनिंग है चारों तरफ या फिर आसपास। वहीं अक्रॉस का मतलब है एक तरफ से दूसरी तरफ। विद का मतलब है साथ। अलोंग का मतलब है किसी चीज के साथ साथ एक कतार में। टू का अर्थ है से या फिर तक। आफ्टर का मतलब है बाद। नेक्स्ट टू का मतलब है इससे आगे या फिर एडजेसेंट। इनटू का मतलब है के अंदर और फ्रॉम का मतलब है से। तो चलिए ये सभी क्या है, ये सभी प्रीपोजिशंस है और हमें क्या करना है, हमें ये एक्सरसाइज करनी है। एक्सरसाइज है one day as I was walking, यहां आएगा along, along the bank of the river. I saw my friend running across the field, क्योंकि फील्ड में एक तरफ से दूसरी तरफ गया है। He was calling my name and waving to me, यहां पर टू मी और एट मी दोनों सही है। I stopped and waited dash some time, after some time यानी कुछ समय के बाद he reached where I was standing. He said I went all dash the town, all around the town यानी कि पूरे टाउन में चारों ओर इधर उधर। Looking for you, I have some exciting news to share dash you, to share with you, with का मतलब है साथ। Do you remember the old house next to the neem tree, next to मतलब कि adjacent to. Guess who is moving into the house, into that house. Janak Das, the great magician. Now we can learn lots of magic tricks from him. From का मतलब है से। Now next is fifth one, fill in the blanks given below with question words. तो यहाँ क्या करना है, क्वेश्चन वर्ड से फिलअप्स करने हैं आपको। क्वेश्चन वर्ड क्या होते हैं, W H family, what, when, where, why, how. तो ये सब क्या आते हैं, क्वेश्चन वर्ड्स होते हैं और जो डब्ल्यू एच फैमिली में होते हैं। तो फर्स्ट है डैश डू यू प्ले, तो इसमें है where do you play, where का मतलब है कहाँ, तुम कहाँ खेलते हो। Second one is dash do you get up, यानी when do you get up, तुम कब उठते हो। Third is dash do you have for breakfast, इसमें आएगा what, what do you have for breakfast, what मतलब क्या। Fourth one is dash do you go to school, इसमें आएगा how, how do you go to school, यानी तुम स्कूल कैसे जाते हो।
Next is dash do you like best in the school, games, art और म्यूजिक। तो इसमें आएगा what, what do you like best in the school, games, art और म्यूजिक। इसका मतलब है आपको स्कूल में सबसे ज्यादा क्या पसंद है, खेल, कला या फिर संगीत। Next is dash is your birthday. तो इसमें क्या आएगा, व्हेन इज योर बर्थडे, यानी तुम्हारा जन्मदिन कब है। Next is dash do you want for your birthday. तो इसमें आएगा what, what do you want for your birthday, यानी कि तुम्हें अपने जन्मदिन पर क्या चाहिए। रेफरेंस टू द कंटेक्स्ट। बच्चों यहाँ पर चैप्टर से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं, तो आपको बताना है ये किसने कहा, किससे कहा और कब कहा। तो फर्स्ट है well there is no hurry, the creeper is very small, it would be a pity to destroy it now. तो ये किसने कहा? ये कहा गीज ने। और किससे कहा? ओल्ड वाइज बर्ड, यानी कि बूढ़े बुद्धिमान पक्षी से कहा। और कब कहा? When the old wise bird told them to destroy the little creeper. और ये कहा जब बूढ़े बुद्धिमान पक्षी ने उन्हें बेल को नष्ट करने के लिए कहा। Second is so this is where the wild geese live. ये किसने कहा? ये कहा hunter ने। किससे कहा? खुद से कहा। और कब कहा? When he came to the forest, जब वह जंगल में आया। बच्चों प्रोवर्ब्स होते हैं शॉर्ट वाइज सेइंग, यानी कि हिंदी में इसको बोलते हैं कहावत। ये बुद्धिमान लोगों द्वारा दी गई नसीहत होती है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती है। और बच्चों ये हमें कोई ना कोई सीख जरूर देती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए लुक बिफोर you leap, यानी हमें कोई भी कदम उठाने से पहले अच्छी तरह सोच विचार कर लेना चाहिए। यहाँ इंग्लिश के कुछ और प्रोवर्ब्स दिए गए हैं, इन्हें एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो पहला प्रोवर्ब है ओल्ड इज गोल्ड, यानी one who is in contact for a long time is more reliable और वर्दियर देन अदर्स। यानी कि क्या है इसका अर्थ? पुरानी चीज हमेशा बेशकीमती होती है। Next one is as you sow so shall you reap, जैसा बोओगे वैसा काटोगे। One has to bear the consequences of one's action, हमें अपने द्वारा किए गए अच्छे या बुरे कार्यों का फल भुगतना पड़ता है। Next is unity is strength, that means those who are together are strong enough to overcome any problem. Hindi में इसे बोलेंगे एक और एक ग्यारह, यानी यदि हम संगठित रहेंगे तो किसी भी परेशानी का सामना कर सकते हैं। Next one is united we stand, divided we fall. That means if you are together you win और एल्स you lose. Hindi में इसे क्या बोलेंगे? हिंदी में बोलेंगे एकता में बल।
Next one is a friend in need is a friend indeed. That means a friend who helps you in need is a true friend. यानी जो मुसीबत में काम आए वही सच्चा मित्र होता है। Next one is all's well that ends well. If the outcome of a situation is happy, this compensates for any previous difficulty or unpleasantness. यानी कि अंत भला तो सब भला। यदि आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट्स है तो आप comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही ये वीडियो कैसी लगी ये भी comment सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और share करें ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चों को इस वीडियो का लाभ मिल सके। साथ ही बच्चों, आप मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे।